Welcome to Rx Pharmachat. Last video में हमने वीवीवीपी Vertigo के बारे में डिस्कशन की थी। चक्कर आने की प्रॉब्लम किसी को भी हो सकती है। गर्मियों में ये प्रॉब्लम ज़्यादा देखी गई है। सर चकराना ये हमारी ब्रेन की कोई प्रॉब्लम है या हमारे हेड में कोई प्रॉब्लम है या हमारे ईयर की कोई बीमारी है, ये मैंने लास्ट वीडियो में आपको बिल्कुल डिटेल से बताया था। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उस वीडियो का लिंक दे रखा है, आप उस वीडियो को लिंक के ऊपर क्लिक करके देख सकते हैं। आज की जो मैं आपको एक्सरसाइज प्रोवाइड करने वाली हूँ ये Vertigo से रिलीफ करने के लिए है। Vertigo का जो अटैक है वो कभी भी आ सकता है, अकेले हों या किसी के साथ हों, कभी भी। जब आप बेड पे लेटे हुए हों, बेड पे आप करवट ले रहे हों या एकदम से अपनी हेड की पोजीशन जब चेंज करते हो तो Vertigo का अटैक वहाँ पे नॉर्मल है, जिनको Vertigo की प्रॉब्लम, BPPV की प्रॉब्लम यहाँ पे रह रही है। अपने घर में, अपने रूम में बैठ के ये एक्सरसाइज आप बेड के ऊपर कर सकते हैं। ये जो एक्सरसाइज मैं आपको बताऊंगी Vertigo के सिम्टम से बिल्कुल आपको रिलीफ दे देगा। आप उस टाइम अपनी बॉडी में बिल्कुल एक रिलैक्स चेंजेस फील करेंगे और ये एक्सरसाइज अगर आप रेगुलरली करते हैं तो Vertigo के सिम्टम से बिल्कुल आप रिलीफ पा सकते हो। तो आप मेरी वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि जो भी मैंने एक्सरसाइज आपको बताई हुई है ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपको Vertigo के सिम्टम से रिलीफ देने के लिए। और बिल्कुल मैंने ये शॉर्ट वीडियो बनाई है ताकि आपका ज़्यादा टाइम ना ले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
इस एक्सरसाइज को करने के लिए आप बेड पे टांगे लटका के इस तरीके से बैठ जाएंगे और अपनी सांस को अंदर बाहर आपने करना है, breathe in and breathe out करना है, जिस तरीके से वीडियो में दिखा रखा है। और अपनी हेड को आपने 90 डिग्री नहीं 45 डिग्री एंगल तक घुमाना है और एकदम से हेड को डाउन करते हुए आपने बेड पे इस तरीके से लेटना है। लेटते टाइम भी आपकी जो गर्दन है, आपका जो हेड है, बिल्कुल 45 डिग्री एंगल तक ही रहना चाहिए। देखिए जिस तरीके से वीडियो में मैंने आपको शो कर रखा है, और आप इसी पोजीशन में लेटे रहेंगे, लेकिन जो आपकी सांस लेने की प्रक्रिया होगी, प्रोसेस होगा, उसको आप कंटिन्यू करेंगे। आप अपनी ब्रीथ को इन आउट करते रहिए और टांगों को नीचे लटका के एकदम से आप 5 या 6 मिनट के बाद उठ जाएंगे और अपने जो हेड की पोजीशन है न्यूट्रल कर लेंगे। एकदम से जब हम लेटते हैं यहाँ पे तो हमारी सेमी सर्कुलर कैनल में जो भी हमारी क्रिस्टल्स होते हैं वो हिलते हैं और एकदम से सेटल हो जाते हैं यूट्रिकल्स में। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है आपको रिलैक्स देने के लिए Vertigo की कंडीशन में।
तो पहले ये एक्सरसाइज हमने राइट साइड से की है, अब लेफ़्ट साइड से करेंगे। सेम अपने हेड को 45 डिग्री एंगल तक घुमाएंगे और अपने पेट से यहाँ पे सांस लेंगे। पेट हमारा इन्वॉल्व होगा जब हम नाक से सांस लेंगे। तो breathe in breathe in out का जो प्रोसेस है वो आपका कंटिन्यू रहना चाहिए। आप जब लेटे हुए हैं तभी आप ब्रीद इन आउट करते रहिए, क्योंकि ये आपको बहुत ज़्यादा रिलैक्स देगा और आपकी बॉडी में बिल्कुल हल्कापन आपको फील कराएगा। और Vertigo के जो भी आपको Symptoms यहाँ पे दिख रहे थे बिल्कुल आप रिलैक्स हो जाएंगे इस कंडीशन में। तो आपने पाँच या छः मिनट तक आप ऐसे ही लेटे रहेंगे 45 डिग्री एंगल तक अपने हेड को रख के, और उसके बाद टांगों को नीचे लटका के आप इस तरीके से उठेंगे। <clears throat> देखिए, तो आप उठने के बाद अपने हेड को न्यूट्रल कर लेंगे और रिलैक्स हो जाएंगे। तो ये आपको बहुत रिलीफ देगी एक्सरसाइज Vertigo के कंडीशन में। नेक्स्ट एक्सरसाइज के लिए इस तरीके से आप बैठ जाएंगे। बेड पे भी बैठ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने छोटी सी सेटी का यूज़ किया है। तो इस तरीके से अगर आपके पास स्टिक है तो स्टिक का यूज़ हम करेंगे इस एक्सरसाइज को करने के लिए। अपनी आई वॉल्स को घुमाना है पहले, फिर अपने सिर को घुमाना है। तो देखिए मैं तरीके से आप सामने की तरफ रख लेंगे, हेड को स्ट्रेट रखते हुए एक जगह पे रखते हुए पॉइंट आउट, और अपनी आई वॉल्स को आपने घुमाना है। देखिए आप video में यहाँ पे देख रहे हैं कि इस तरीके से अपनी आई वॉल्स को घुमाना है, क्योंकि जब हमें चक्कर आते हैं, Vertigo की प्रॉब्लम होती है, तो एक निस्टागमस कंडीशन होती है जिसमें हमारी आंखें भी चक्कर खा लेती हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने अपने आई वॉल्स को घुमाना है, अपने हेड को बिल्कुल स्ट्रेट रखना है, एक जगह पे हेड को नहीं घुमाना है। तो ये हमारी आंखों की एक्सरसाइज यहाँ पे हो रही है। Vertigo की Symptoms जब निस्टागमस यहाँ पे इंक्लूडेड हों तो आपको रिलीफ करने के लिए ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी निस्टागमस की कंडीशन में। ये एक्सरसाइज आप दो या तीन मिनट कर सकते हैं। स्टिक आपके पास अवेलेबल नहीं है तो अपना थंब भी आप यूज़ करेंगे। इस तरीके से थंब को आप अप एंड डाउन, देखिए हेड बिल्कुल मैंने स्ट्रेट रख रखा है, यहाँ पे सिर्फ मेरा जो थंब है वो हिल रहा और आई वॉल्स जो मेरी है, जो मेरी आंखें हैं वो थंब को देख रही हैं अप एंड डाउन। तो यहाँ पे हमारी जो एक्सरसाइज है ये आंख आई वॉल्स की हो रही है और बिल्कुल रिलैक्स फील करेंगे इस कंडीशन में हम। अप एंड डाउन करने के बाद लेफ़्ट एंड राइट अपने आइज वॉल्स को आप घुमा सकते हैं। इस तरीके से एक्सरसाइज कीजिएगा। स्टिक आपके पास अवेलेबल नहीं है तो ये इजी मेथड है यहाँ पे एक्सरसाइज करने का, तब पॉइंट आउट कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे एक्सरसाइज करेंगे, अपनी आई वॉल्स को स्ट्रेट रखेंगे, आईज़ को एक जगह पॉइंट आउट करेंगे।
हेड की यहाँ पे एक्सरसाइज करानी है। देखिए हेड को अप एंड डाउन करवाना है, हेड को मूव करवाना है। ये vertigo के जो Symptoms होते हैं ये हमारे हेड से ही रिलेटेड होते हैं, ईयर से रिलेटेड होते हैं। तो इस कंडीशन में हमारी हेड की, आईज़ की मूवमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए इस तरीके से अब एक ही पॉइंट स्टिक के ऊपर मैंने अपने आई वॉल्स को पॉइंट आउट करके रखा हुआ है और अपने हेड को मूव करवा रही हूँ। तो ये एक्सरसाइज भी आपने तीन से चार मिनट तक करनी है। इस तरीके से आप 45 एंगल नीचे और ऊपर अप एंड डाउन घुमा सकते हैं अपनी हेड को। एंड then दूसरी साइड भी आप इस तरीके से घुमा सकते हैं। थंब का यूज़ आप कर सकते हैं अगर आपके पास स्टिक यहाँ पे अवेलेबल नहीं है।
तो आज की मेरी एक्सरसाइज, आज की video आपको कैसी लगी मुझे एक कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बता देना। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए, बेल आइकन पे ऑल प्रेस ज़रूर कर देना, क्योंकि मैं रेगुलरली हेल्थ से रिलेटेड, pharmacy से रिलेटेड वीडियोस को अपलोड करती रहती हूँ। तो चलिए मिलते हैं नई video में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए good bye and have a nice day. मेरा मेन मोटिव आपकी अच्छी health. Thank you very much.